महालक्ष्मी राजयोग में जुलाई की शुरुआत, जुलाई की ग्रह चाल में बड़ा परिवर्तन, स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें करेंगी कितनी परेशान, अब की बार कितने नए रिश्तों से जुड़ेंगे, काम कारोबार में मिलेगी कितनी शोहरत, कमाई के टूटेंगे कितने रिकॉर्ड, अब की बार क्या आपका नसीब देगा आपका साथ? क्या कहता है July Masik Rashifal 2024? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, Dharm Gyan की खास पेशकश Juलाई Masik Rashifal 2024 में एक बार फिर आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ KAVITA राणा, मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य मयंक शर्मा जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद KAVITA जी, सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
आज हम आपको ये बताने वाले हैं कि तुला राशि, तुला लगन वाले जितने भी लोग हैं उनके लिए ये जो महीना है, जुलाई का महीना, महालक्ष्मी राजयोग में इसकी शुरुआत हो रही है। इसका फ़ायदा आप किस तरह से इस पूरे महीने उठा पाने में कामयाब होंगे, कहाँ कहाँ आपकी सेहत, आपका काम कारोबार, आपकी आर्थिक स्थिति और आपके रिश्ते सब कुछ कैसे रहने वाले हैं, भाग्य प्रतिशत आपका कितना साथ देगा और एक छोटी सी सलाह जो अगर आप मान लें तो आपकी दुनिया ही बदल जाएगी इस महीने किस प्रकार से, सब कुछ जानेंगे। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं आपकी ग्रह चाल क्या कहती है, बताएं।
देखिए, तुला राशि तुला लगन वालों अगर ग्रह स्थिति की बात करें आपके तो लगन भाव और दूसरे भाव तीसरे भाव में कोई ग्रह नहीं है अभी। चतुर्थ भाव भी खाली है। पंचम भाव में शनि वक्री अवस्था में आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं और शनि अभी वक्री हुए हैं।
हम्म।
और छठे भाव में राहु हैं, अच्छी प्लेसमेंट है। सप्तम भाव में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग आपको बहुत उत्तम लाभ दे रहा है, अभी भी देगा। अष्टम भाव में गुरु, ये एक थोड़ा सा कमजोर पहलू है आपके लिए। नवम भाव में शुक्र और सूर्य बहुत ही शुभ फल देंगे। दशम में बुध और बारहवें भाव में केतु है। तो ये ग्रह की स्थिति आपके लिए दर्शकों बहुत ही अच्छी इस महीने दिखाई दे रही है क्योंकि सूर्य की प्लेसमेंट जो है आपकी इस माह से शानदार होनी शुरू हो गई है।
जी। हम्म।
इवन हम देखें तो पिछले माह से ही आपके लिए बेहतर हो गई थी, लेकिन इस महीने आपको पूर्ण फल मिलेगा और ये महीना काफ़ी शानदार रहने वाला है।
तो आइए मयंक जी से जानेंगे कितना शानदार ये महीना आपका बीतेगा, किस प्रकार से। शुरुआत करेंगे आपकी सेहत से, बताएं।
देखिए, सेहत की बात करें तो सेहत संबंधी कोई बड़ी परेशानी इस महीने तो नहीं रहेगी तुला राशि वालों को, लेकिन एक थोड़ा सा ऐड ऑन करना चाहेंगे कि गोचर में जब भी KAVITA जी कोई बड़ा ग्रह शनि, राहु, केतु, ये एक, एक ऐसे ग्रह हैं, ये तीन ग्रह हैं जो कि एक राशि में लंबे समय तक रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो अगर ये ग्रह कभी अष्टम या द्वादश भाव में आते हैं तो उनको इतना शुभ नहीं माना जाता।
जी।
अब देखिए गुरु अष्टम भाव में है और केतु द्वादश भाव में है और गुरु की पूर्ण दृष्टि जो है वो केतु के ऊपर पड़ रही है। तो यहाँ आपको क्या ध्यान देना है, वैसे तो इस महीने कोई बड़ी समस्या नहीं रहेगी, लेकिन कुछ दिक्कतें हैं जो कभी-कभी अचानक से पैदा होंगी जिस दिन गोचर आपके खराब होगा।
हम्म।
तो आपको क्या ध्यान देना है, अष्टम में गुरु आता है तो हम कहते हैं गुरु छठे भाव का कारक है। यहाँ इनको लिवर, पेट संबंधी रोग, शुगर, टाइफाइड इत्यादि रोग हो सकते हैं अगर जिनका खराब जिनको खराब दशा चल रही है।
हम्म।
तो इसलिए अष्टम का गुरु जो है ज्योतिष में स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अशुभ माना जाता है कि आपको अचानक से समस्या देता है।
हम्म। जी।
अब आप अपनी दिनचर्या से मत हटिए, मतलब आपका एक रूटीन बना हुआ है कि सुबह मुझे जल्दी उठना है, टाइम से रात को सोना है, समय पे खाना खाना है, वो दिनचर्या फॉलो करनी पड़ेगी।
हम्म।
ये मैं बात कर रहा हूँ कि संपूर्ण वर्ष की एक सलाह दे रहा हूँ, एड ऑन कर रहा हूँ। और दूसरी बात क्या है कि बाहर का खाना खाना कम करना पड़ेगा, अन्यथा तो आपको रोग परेशान कर सकते हैं।
हम्म।
और अगर कुछ लोगों की दशा खराब चल रही है तो अष्टम का गुरु कहते हैं कि शल्य चिकित्सा भी कराता है, जैसे कि कोई ऑपरेशन या छोटी मोटी सर्जरी भी करवाता है। भगवान अगर ऐसा किसी के साथ हो, लेकिन अगर खराब दशा है और गोचर में गुरु खराब है तो थोड़ा सा सेहत का भाई विशेष ध्यान रखें।
हम्म।
लेकिन इस महीने में कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी, छोटी मोटी इक्का दुक्का कोई समस्या होगी तो बात अलग है, लेकिन कोई गंभीर मसला नहीं है इस महीने तो।
चलिए, तो आपने बता दिया स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें किस प्रकार से इनको परेशान भी कर सकती है छोटी-मोटी।
जी।
अब आगे बढ़ना चाहूँगी और आपसे जानना चाहूँगी स्टूडेंट्स के लिए ये समय क्या लगता है, उनके एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अ, कितना अच्छा रहने वाला है, किस चीज़ का उन्हें ध्यान देना अब की बार पड़ेगा?
देखिए स्टूडेंट्स के लिए ये महाकविता जी काफ़ी अच्छा है।
हम्म।
छात्रों के लिए ये ये समय काफ़ी शुभ रहेगा और बुध की स्थिति काफ़ी अच्छी है और शनि भी पंचम भाव में है, तो शिक्षा परीक्षा में सफलता मिलना तय है।
हम्म। जी।
जो लोग बाहर जाकर पढ़ना चाहते हैं उनके लिए गोचर बहुत ही उत्तम रहेगा।
हम्म।
कोई टेस्ट, कोई इंटरव्यू है इस महीने तो उसमें भी आपको यहाँ सफलता मिलती हुई नजर आ रही है।
जी।
तो एक तरीके से देखा जाए तो छात्रों के लिए इस समय काफ़ी अच्छा कहा जा सकता है।
चलिए, और इसी के साथ रिश्तों के मामले में तुला राशि, तुला लगन वाले कितने भाग्यशाली अब की बार साबित हो पाएंगे, कितने नए रिश्तों से ये लोग जुड़ने वाले हैं, अ, कह सकते हैं क्या अ, अब की बार खुशियां ही खुशियां रहने वाली इनके रिश्तों में?
देखिए शनिदेव के बारे में कहा गया जहाँ बैठते हैं उस फल को बढ़ाते हैं।
हम्म।
ये प्रेम संबंध का भाव है।
जी।
शुक्र को देखते हैं, शुक्र भाग्य स्थान में है, गुरु अष्टम में है, तो प्रेम संबंध निश्चित रूप से मजबूत होंगे और वैवाहिक जीवन जो थोड़ा सा मिला जुला रहेगा, क्योंकि मांगलिक दोष जो है अभी भी बना हुआ है और फिर अष्टम में आ रहे हैं मंगल, तो ये थोड़ा सा और भी स्थिति विकट रहेगी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो देखिए लव लाइफ तो बहुत अच्छी है, प्रेम संबंध तो मजबूत होंगे, नए प्रेम संबंध बनेंगे, लेकिन जो मैरिड लाइफ का जो कंसर्न है, हाँ गृहस्थी में थोड़ा सा आपको तालमेल बिठा के चलना पड़ेगा।
जी। गृहस्थी।
इस चीज़ का यहाँ ध्यान रखेंगे अगर तुला वाले, तुला राशि, तुला लगन वाले, तो फिर कोई बड़ी समस्या नहीं रहेगी।
चलिए मयंक जी, प्रोफेशनली क्या लगता है ये महीना इनके लिए कितना शानदार रहने वाला है?
तरक्की के कितने मौके मिलने वाले हैं, प्रमोशंस के कहें, स्विच करने की सोच रहे हैं, कुछ अपना करने की सोच रहे हैं, तो क्या लगता है ये कितना बड़ा एक टर्निंग पॉइंट इनकी लाइफ में देगा ये महीना?
देखिए, पंचम शनि हो, दशम में बुध हो KAVITA जी, और नवम भाव में शुक्र हो, तो ये बहुत शानदार योग बनता है और बहुत ही उत्तम है।
जी।
तो ये स्थितियां आपके काम कारोबार की ओर बहुत ज़बरदस्त अच्छा संकेत दे रही हैं।
हम्म।
इस महीने आपका बिजनेस काफ़ी अच्छा चलेगा, यानी कि नए काम कारोबार की शुरुआत होती हुई नज़र आ रही है।
जी।
और नौकरी बदलना चाहते हैं तो ये अच्छा समय रहेगा।
जी।
धन दौलत की वृद्धि होगी, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी।
हम्म।
और जो लोग अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, प्रॉपर्टी लेनी है, घर लेना है, गाड़ी लेनी है, तो अच्छा समय है।
चलिए, इसी के साथ देखिए हमने आपसे इनकी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ डिस्कस कर लिया, स्टूडेंट्स के बारे में भी जान लिया है। अब मैं जानना चाहूँगी फाइनेंशियली ये महीना इनके लिए कैसा रहने वाला है?
देखिए, आर्थिक पक्ष काफ़ी मजबूत रहेगा।
हम्म।
अब देखिए क्यों मैं कह रहा हूँ, क्योंकि बुध जो है यहाँ से यहाँ आएंगे और शुक्र सूर्य भी इस महीने की पोजीशन जो बता रहा हूँ मैं कि मिड जुलाई में सूर्य यहाँ होंगे और भी उत्तम रहेगा।
हम्म। जी।
तो जो लोग राजनीतिक जगत से हैं, खेल जगत से हैं, कला संस्कृति से जुड़े हुए, उनको विशेष लाभ मिलेगा और इसके जरिए से धन लाभ प्रचुर मात्रा में होगा।
हम्म।
व्यापारियों को बड़ा अच्छा लाभ मिलेगा, खासकर अगर आप गारमेंट्स का काम करते हैं, आपका सैलून ब्यूटी पार्लर है, बुटीक चलाते हैं आप, आप होटल रेस्टोरेंट का काम कर रहे हैं, आपकी बड़ी इंडस्ट्री है, केमिकल रिलेटेड कोई काम है, ठेकेदारी करते हैं, तो ये इन सब लोगों के लिए बहुत अच्छा ही महीना रहेगा।
हम्म। हम्म।
तो लाभ कमाने के मौके जो हैं आपको बनते हुए ज़बरदस्त नज़र आ रहे हैं।
चलिए ओवरऑल इनकी प्लानिटरी पोजीशन को देखते हुए कितना आप इन्हें भाग्य प्रतिशत देना चाहेंगे?
देखिए, भाग्य प्रतिशत इस महीने इनका काफ़ी अच्छा है।
हम्म।
सूर्य शुक्र की युति बहुत अच्छा भाग्य युति करा रही है, तो 90 से पचानवे फीसदी भाग्य इनके साथ रहेगा, भाग्य के बल पे अच्छा अचीव करेंगे।
जी। हम्म।
अब देखिए, अष्टम भाव का गुरु मैं दर्शकों को समझाना चाहूंगा कि यहाँ अष्टम भाव का गुरु आप क्या लाभ दे सकता है।
हम्म। जी।
देखिए, यहाँ पर छठे भाव का स्वामी अष्टम भाव में बन रहा है KAVITA जी। अभी तक यहाँ शुक्र और बुध भी थे, लेकिन अब ये गुरु अकेले हैं और इस गुरु के ऊपर हम कहते हैं कि कोई भी शुभ ग्रह का प्रभाव नहीं है, ना तो बुध की दृष्टि है, ना शुक्र की दृष्टि है, ना इसके ऊपर चंद्रमा की दृष्टि है, कोई शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं है।
हम्म।
तो ये विपरीत राजयोग बनता है।
जी।
छह छठे भाव का स्वामी छठे आठवें बारहवें में जाए तो विपरीत राजयोग बनाता है।
हम्म।
विपरीत राजयोग सामान्य राजयोग से ज़्यादा बलशाली होता है और आपको ज़बरदस्त धन लाभ कराता है और मान प्रतिष्ठा देता है।
जी। हम्म।
लेकिन विपरीत राजयोग में स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां बहुत रहती हैं, वो हमने पहले ही बता दिया है। बाकी सभी तरह के सुखों की प्राप्ति होती है।
और इसी के साथ आपकी एक छोटी सी सलाह?
सलाह के तौर पे इस महीने देखिए, शनि की तीसरी दृष्टि मंगल पर है, तो जीवन साथी के साथ भाई कोई भी डिस्प्यूट ना करें, ना बिजनेस पार्टनर के साथ।
हम्म। जी।
कार्यस्थल पर अभी गृह स्थिति आपकी उत्तम है तो कोई परेशानी नहीं है, और थोड़ा वाहन इत्यादि संभल कर चलाएं।
तो रिश्तों के मामले में तालमेल बिठाकर आपको अब की बार चलना पड़ेगा।
वो बस यही एक आपको पक्ष है जो आपको इस महीने आपको एडजस्टमेंट करके चलना होगा।
हम्म। चलिए, तो इसी के साथ मुझे और Mayank Sharma जी को दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।